गेहूं की फसल की कटाई के बाद किसान बंधु गेहूं की खेत में क्या लगाएंगे जिससे वो कम दिन में बढ़िया पैसा कमा सकते हैं। इस वीडियो में कुछ सब्जी वर्गीय फसलों के बारे में बात करेंगे। कुछ ऐसी भी फसलें हैं जो कि आपको 60 से 70 दिन में बढ़िया इनकम दे देगी और उसकी कटाई आप एक साथ में ही ले सकते हैं। और कुछ ऐसी भी चीज़ें हैं जिसको लगा करके हम अपनी मिट्टी को ताकतवर भी बना सकते हैं। वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। मैं हूं अनुज, आप देख रहे हैं youth agriculture. किसान साथी, सर्वप्रथम बात कर लेते हैं कुछ सब्जी वर्गीय फसलों की। मई के महीने में यानी कि जब अप्रैल के लास्ट तक या फिर अप्रैल के मिड में हमारी फसल की कटाई होगी तो सर्वप्रथम अपने अपनी मिट्टी की तैयारी कर ले अच्छे तरीके से। एक दो जुताई करवा ले, मिट्टी को भुरभुरा बनवा दे। हो सकता है उस वक्त बारिश भी आती है तो अगर एक बारिश आ जाती है तो हमारी मिट्टी में नमी भी बन जाएगी, और अगर नहीं आती है, नमी नहीं हो तो एक हल्की सिंचाई करवा ले। उसके पश्चात आप अपने खेत में चाहें तो मक्का की खेती कर सकते हैं। मक्का जो कि आप मई में लगाएंगे तो 80 से 90 दिन में तैयार हो जाएगी और आपको उससे बढ़िया फ़ायदा हो सकता है। कुछ सब्जी वर्गीय फसलों की बात करें तो आप मई के महीने में हाइब्रिड भिंडी की खेती कर सकते हैं। हाइब्रिड भिंडी किसान बंधु को काफ़ी बढ़िया मात्रा में उत्पादन दे सकती है और अगर मई में लगाएंगे तो उसकी harvesting आप करेंगे जाकर के नवंबर दिसंबर तक वो आपको कंटिन्यू फलन देती रहेगी। मई के महीने में मचान विधि से लौकी की खेती कर सकते हैं। मचान विधि से लौकी की जो आप खेती करेंगे निश्चित रूप से ये आपको काफ़ी बढ़िया इनकम देता है। जो गोल वाली वैरायटी है वो तो और भी अच्छी मार्केट में उसकी डिमांड होती है और बहुत बढ़िया उसका पैदावार भी होता है और किसान साथी उसको भी नवंबर से दिसंबर तक उसकी harvesting लेते रहेंगे, वो आपको इनकम देती रहेगी। जो आप स्क्रीन पे जो वैरायटी देख रहे हैं उसको लगा सकते हैं या फिर जो आपके यहाँ आपके एरिया में जो फेमस वैरायटी है उसका भी प्रयोग कर सकते हैं। हमारे यहाँ तो किसान बंधु लट्टू नंबर वन का प्रयोग करते हैं और लट्टू नंबर वन किसान बंधु को काफ़ी बढ़िया उत्पादन भी देती है, उसका रेट भी काफ़ी अच्छा रहता है। और इसके साथ में आप अगर चाहें तो मई के महीने में लगभग हर सब्जी वर्गीय फसलों की खेती कर सकते हैं, लेकिन कद्दू जो है ना, कद्दू इसका खेती आप ज़रूर करें, जिसको कोहड़ा देहाती भाषा में बोला जाता है। ये जो है ना, इसको आप, इसका उत्पादन एक तो भर भर का होता है, इसमें आपको कोई ज़्यादा इंसेक्टिसाइड का प्रयोग नहीं करना पड़ता है, ज़्यादा मिट्टी की तैयारी भी नहीं करनी पड़ती है। इसका उत्पादन जब होता है तो सबसे बड़ी इसमें बात है कि इसको तोड़ करके और इसको छः महीना साल भर किसान इसको रख भी सकते हैं। जब इसकी लगे कि इसका रेट मार्केट में बढ़िया है तब निकाल करके आप बेच दें और ये काफ़ी अच्छे तरीके से इसका भंडारण भी किया जा सकता है। यही एक ऐसी सब्जी वर्गीय फसल है ना जिसका भंडारण आप ज़्यादा दिनों तक रख करके कर सकते हैं, अगर अच्छी तरीके से ये पक करके तैयार हो गया है तो। तो आप उस वक्त कद्दू का भी कोहड़ा जो कद्दू है उसको भी आप लगा सकते हैं। दूसरी, आप मक्का की फसल, आप मक्का की फसल भी मई के महीने में लगा सकते हैं। मक्का भी आप जो लगाएंगे वो आपको 90 दिनों में तैयार हो जाएगी और उससे भी आप किसान बंधु बहुत बढ़िया इनकम जनरेट कर सकते हैं। तिल, एक तिल भी ऐसी फसल है जिसकी खेती आप मई के महीने में करेंगे तो ये भी 90 दिन में तैयार हो जाने वाली फसल है और ये भी काफ़ी बढ़िया इनकम किसान को दे सकती है। अगर गेहूं की फसल आपकी कटाई हो गई, आप सोच रहे हो कि हम कुछ नहीं लगाएंगे, डायरेक्टली हमें धान की इसमें खेती करनी है, तो मई के महीने में ना आप लगा दें सनई या फिर आप उसमें ढैंचा। जो सनई और ढैंचा है ना, इसको अगर हम खेतों में लगा देते हैं तो जब हमारी धान की बुआई होने वाली होगी ना, उससे ठीक पहले हम उसमें रोटर चलवा देंगे।
तो जो ग्रीन कंपोस्ट की मात्रा होती है ना, हरी खाद की मात्रा, वो हमारे फसलों में काफ़ी ज़्यादा मात्रा में हमारे खेतों में बढ़ जाएगी। और वो जब बढ़ जाएगी ना, तो जब हम धान की खेती करेंगे, उसमें धान की फसल लगाएंगे, उसका उत्पादन काफ़ी अच्छा होगा। हमारी खेतों की मिट्टी की जो ताकत है ना, वो बढ़ जाएगी और आपको ज़्यादा कुछ इसमें खर्च भी नहीं आएंगे। आपने बीज लिया, डायरेक्टली आप अपने खेतों में एक, एक जुताई करवा करके उसको डाल दीजिए। और जब हमारे वो जो ढैंचा या फिर सनई है जब पाँच छः फीट की हाइट में आ जाए तो उसमें रोटर हम चलवा दें, रोटर चलवा दें या फिर उसकी पलटी करवा दें, तो हमारे खेतों में ग्रीन कंपोस्ट की मात्रा काफ़ी अधिक बढ़ जाएगी। और जो है ना, हमारे खेत खेतों की इसकी काफ़ी ज़्यादा आजकल ज़रूरत भी है। तो जो किसान बंधु कुछ भी नहीं लगाना चाहते हैं वो ये काम कर सकते हैं। इसके अलावा आप टमाटर लगा सकते हैं, आप मिर्च लगा सकते हैं। उसके अलावा आप जो गिलकी है, तुरई है, उसकी खेती आप कर सकते हैं मई के महीने में। ये सारी जो सब्जी वर्गीय फसल है ना, इसकी खेती आप मई में कर सकते हैं और ये आपको काफ़ी ज़्यादा दिनों तक इसकी वैलिडिटी रहेगी। जो अभी के समय में जो गिलकी अब निकलना शुरू हुआ है, तुरई या फिर जो सब्जी वर्गीय फसल की harvesting अब शुरू है, तो जब हम मई में लगाएंगे ना, उसकी harvesting जब शुरू होगी तो ये जो सब्जी वर्गीय फसल है जिसको हमने जनवरी फरवरी में लगाया है, इसकी अब बुढ़ापा आ गया होगा और ये धीरे धीरे अपना पैदावार जो है वो ख़त्म होने लगेगा। इस फसल की अवधि अब समाप्त होने लगती है। लेकिन जो हम मई में लगाएंगे ना, वो जब harvesting उसका शुरू होगा, उस वक्त तक जो जनवरी फरवरी में हम लगाए हुए होते हैं, बहुत सारे सब्जी वर्गीय फसलों का उस वक्त बुढ़ापा आ गया होता है, उसका जो उस उससे जो फलन है वो लगभग ख़त्म हो चुका होता है। तो इस तरीके से हम मई में जो भी सब्जी वर्गीय फसल लगाएंगे उसका रेट भी बढ़िया रहेगा, उससे किसान बंधु बढ़िया इनकम भी कमाएंगे। जानकारी अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।